नमस्कार मित्रों, मैं आपका मित्र दीपक तनेजा आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके सबसे लोकप्रिय चैनल your Kaal Chakra. मित्रों, आज मैं आपसे अष्टम भाव में मिथुन राशि का होने का क्या अर्थ है, किस प्रकार का प्रभाव हमारे जीवन पे पड़ता है, किस प्रकार की प्रकृति, नेचर, बिहेवियर जातक या जातिका का होता है, किस प्रकार के संघर्ष और अवसर उन्हें जीवन में मिलते हैं। मित्रों, जब भी मिथुन राशि अष्टम भाव में होगी तो ये वृश्चिक लगन की बात हो रही है। वृश्चिक लगन वाले मिस्टीरियस, सीक्रेटिव, इंट्रोवर्ट और अपनी अंदर ही अपनी भावनाओं को रखने वाले लोग होते हैं। मैं आज आपको वृश्चिक राशि की कोई बात नहीं करूँगा, लेकिन मिथुन राशि के अष्टम में होने का क्या क्या अर्थ है उसके ऊपर जरूर बात करूँ। मित्रों, मिथुन राशि बहुत ही इंटेलिजेंट, कम्युनिकेटिव, हमारे बाजुओं को दिखाने वाली, हमारे हाथों को दिखाने वाली, हमारे बोलने की जो लैंग्वेज है कैसी रहेगी, कम्युनिकेशन कैसे रहेगा, हमारे नेबर्स कैसे रहेंगे, हमारे कजन्स, हमारे सिबलिंग्स कैसे रहेंगे, और हमारी रिस्क टेकिंग एनर्जी कैसी है, हमारे नर्वस सिस्टम से रिलेटेड बातें भी हम मिथुन राशि से देखते हैं। हमारे साथ जो को वर्कर्स वो कैसे हैं, हमारे लिए उपयोगी हैं, हानिकारक हैं, आप उनको वहीं से देख सकते हो। आपको कभी भी किसी के बारे में भी अगर जानकारी प्राप्त करनी हो तो राशि अनुसार उसका कौन से भाव में किस प्रकार का प्रभाव आ रहा है, उस राशि पे किस प्रकार के ग्रहों की दृष्टि है, इसके आधार पर आप विचार कर सकते हैं। आज भी जो मैं बातचीत करने वाला हूं वो काफी हद तक लोगों की kundli में मिलेंगी, और जिनकी kundli में नहीं मिलेंगी उनको ये विचार करना चाहिए कि उनके ग्रहों की स्थिति के कारण से, जैसे गुरु जैसा ग्रह अक्सर अपनी शुभ दृष्टि से या शुभ ग्रहों की दृष्टि से रिजल्ट्स में अंतर आता ही है। अष्टम भाव हमारे आयु का भाव है, मिस्टीरियस भाव है, रिसर्च का भाव है, टैक्सेस का भाव है, और मित्रों हर प्रकार के लंबे समय तक चलने वाले रोग, हमारे हर प्रकार के ऐसे दुख जो हमें पूरी तरह झकझोर दें, हमारी इंसल्ट, हमारी ह्यूमिलेशन, हमारे रिसर्च, हमारे ऐसी एबिलिटीज जैसे कुंडलिनी जागृत करना या किसी विषय का ऐसा अद्भुत ज्ञान होना जो सामान्य लोगों के पास नहीं होता, ये हमारा अष्टम भाव बताता है। मिथुन राशि जैसे हमारी रिटर्न कम्युनिकेशन, हमारे पेपर्स, डॉक्यूमेंट्स, हमारे एग्रीमेंट्स, ये सब चीजें भी बताते हैं। तो मान लीजिए अगर किसी की मिथुन राशि अष्टम भाव में है और वो अपने पराक्रम का दुरुपयोग करता है, दुस्साहस करता है, क्योंकि तृतीय भाव और मिथुन राशि पराक्रम को दिखाता है। तो अक्सर ऐसे लोग life threatening and dangerous situations में से बार बार निकलते हैं। उनको बार बार मृत्यु तुल्य या मृत्यु जैसे कष्टों का सामना करना पड़ता है। कम्युनिकेशन में भी अगर वो अपने आप को, क्योंकि इसका लॉर्ड बुध है जो एनालाइजिंग और एनालिटिकल क्वालिटी देता है, अगर वो नहीं वो ध्यान रखते हैं कम्युनिकेशन को, वो बहुत ऐसे ही ब्लंटली बोलते रहते हैं, कोई भी बात बोलना चाहते हैं, तो आप मान लीजिए कि ऐसे व्यक्ति के जीवन में रैश लैंग्वेज, बुरी भाषा और एग्रेशन में आकर कुछ भी उचित अनुचित का ध्यान दिए बगैर कुछ भी बोला जा सकता है। अक्सर ये आप देखेंगे कि ये कभी-कभी अपने जब एंगर में आ जाते हैं तो ये गलत कर जाते हैं और अपनी सारी अपॉर्चुनिटीज को लूज कर जाते हैं। ये लोग योगा में बहुत अच्छे हो सकते हैं क्योंकि ये मिथुन राशि हमारी श्वास नलियों को और उनको भी अच्छे से कंट्रोल करना हमें सिखाती है। अगर ये योगा में या योग की किसी भी पद्धति को अपना लेते हैं, occult science को अपना लेते हैं या कुंडलिनी जागृत करने के कार्य में लग जाते हैं, तो इनसे ज्यादा सफल और योग्य व्यक्ति आपको देखने को नहीं मिलेंगे। इनके अंदर वो एनर्जी होती है जो नीचे से निकाल कर ऊपर आसमान तक ले जाने की क्षमता रखती है। मित्रों, पेपर वर्क में अगर ये लोग, मान लीजिए किसी की बुद्धि की स्थिति भी खराब है, तो पेपर वर्क में, डॉक्यूमेंटेशन में, एग्रीमेंट्स में इन्हें बहुत ध्यान देना चाहिए। इन्हें अपने इंपॉर्टेंट पेपर्स को कभी भी कैजुअल नहीं रखना चाहिए। अगर ये गलती से भी इस प्रकार की गलती कर रहे हैं तो ये उसका खमियाजा जीवन भर भुगतते हैं। इनको लंबे लंबे समय तक अपने आप ऐसे ऐसे कष्ट देखने को मिलते हैं जो सामान्यतः किसी और व्यक्ति को देखने को नहीं मिलते हैं। जैसे डॉक्यूमेंट्स चोरी हो जाएगा, उसका मिसयूज हो जाएगा, आपने कोई एग्रीमेंट करा और वो एग्रीमेंट सीक्रेटिव एग्रीमेंट था, वो डिस्क्लोज हो जाएगा, जिसके कारण से, क्योंकि मैंने बताया ना ये अष्टम भाव हमारे को टैक्सेशन से जुड़ा हुआ भी भाव है, सरकार को हम जो टैक्स से रिलेटेड बात होती है। मान लीजिए किसी ने प्रॉपर्टी खरीदी, बयाना करा, बयाने के जो कागज था उसमें जो अमाउंट लिखा और जो फाइनल पेपर बने उस अमाउंट में डिफरेंस था, और ये बयाने का पेपर किसी वजह से, क्योंकि <laughs> मैंने बताया कि अगर ये केयरलेस रहेंगे तो इनके इस पेपर का पकड़ा जाना और उसकी वजह से दंडित हो जाना, तो उस प्रकार की स्थिति होती है कि वहाँ पर वो टैक्स के किसी चक्कर में पड़ जाएँगे।
ये लाइसेंस या अपनी इंश्योरेंस या गाड़ियों की जो कंप्लीशन सर्टिफिकेट्स होते हैं या पॉल्यूशन सर्टिफिकेट होते हैं, इनको हमेशा ध्यान रखना चाहिए, इन्हें हमेशा संभाल के रखना चाहिए और अपने साथ कैरी करना चाहिए। दस लोग निकल जाएंगे, इनका नंबर लग जाएगा, क्योंकि सरकार इनके साथ कुछ ना कुछ ऐसी स्थितियां उत्पन्न होती रहेंगी। मित्रों, इसके बाद आप देखेंगे कि इनके जो पासपोर्ट्स होते हैं, इनके आज हमारे यहाँ पर आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये इसके भी मिसयूज होने की संभावना आपको देखने को मिल सकती है। अगर इनकी kundli में बुध वक्री है या पीड़ित है या पाप कतरी हो रखा है, तो इन्हें बहुत ध्यान रखना चाहिए, इन्हें केयरलेस नहीं रहना चाहिए। मित्रों, इमोशनल लेवल पर भी ये लोग काफी ज्यादा स्ट्रांग और काफी काफी वीक होते हैं। कभी-कभी ये लोग जब अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं कर पाते, उसमें चंद्रमा की स्थिति और बुध की स्थिति दोनों को देखकर आप बात करेंगे तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा। अगर मान लीजिए चंद्रमा की स्थिति भी बहुत खराब है तो इनका इमोशनल लेवल पर ब्रेकआउट, बस्ट आउट होने की संभावना, डिप्रेशन में चले जाना, डीप डिप्रेशन में चले जाना, इसकी भी संभावना हमेशा ही बनी रहती है। तो इन्हें बहुत ध्यान रखना चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए, इन्हें किसी भी नेगेटिव सिचुएशंस की तरफ जाना ही नहीं चाहिए। मित्रों, तीसरा भाव हमारे कैजुअल फ्रेंड्स जो होते हैं उनका भी होता है, हमारे छोटे भाई बहन और आ, हमारी लाइफ की कुछ ऐसी चीजें जो हमारी क्रिएटिविटी से, हमारी हॉबीज से, इन चीजों से भी जुड़ी हुई हैं। अगर ये अपनी इन सब हॉबीज पे रिसर्च लेवल पे काम करते हैं या अपने सभी रिश्तों की के ऊपर रिसर्च लेवल पे जाकर या उनके अंदर डेप्थ में उनके साथ वो काम करते हैं तो ये बहुत बढ़िया रहता है। अन्यथा ये हमारा रिंद्र भी कहते हैं, यानी कि जहां पर जो चीज डालो नीचे निकल जाती है। हर प्रकार के रिश्ते आसपास के पड़ोसियों से हों, आपके कोवर्कर्स हों, आपके रिलेटिव्स हों, कजन्स हों, छोटे भाई बहन हों, उनके साथ आपके पूर्ण रूप से संबंधों में भी आप महसूस कर सकते हैं कि समाप्ति की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। इन्हें ध्यान रखना चाहिए, रिश्ते निभाएं, बहुत अच्छे से निभाएं। जनरली ये लोग बहुत सरल होते हैं, ज्यादा चालाक नहीं होते हैं। स्टिल इन्हें थोड़ा सा सावधानी से, समझदारी से चलना भी आना चाहिए। बुध क्लेवरनेस देता है, बट ऐसे लोगों में ऐसी टाइप की क्लेवरनेस नहीं होती है, स्ट्रेट फॉरवर्ड ज्यादा होते हैं। तो मिथुन राशि वालों के अगर अष्टम में, अगर अष्टम में मिथुन राशि होती है तो आप बहुत रेयरली किसी को देखेंगे क्लेवरली कोई चालाकियों से काम करता मिलेगा। They will always be straight forward. उनकी जो इमोशंस, फीलिंग्स, कम्युनिकेशंस है, अगर वो रिसर्च लेवल पे डेप्थ में है, अच्छे से है, तो बहुत ही बढ़िया लोगों को प्लीजिंग होएगी। अदरवाइज वो बहुत ही हर्टिंग और चुभने वाली हो सकती है। आप कई बार देखेंगे कि कुछ लोग बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड और बहुत ही ज्यादा एग्रेसिवली लोगों के साथ डील करते हैं। उन लोगों को अगर आप बात करेंगे तो आप महसूस करेंगे कि उनके साथ आपका बैठना, बात करना काफी मुश्किल हो जाता है।
ये भाव कभी-कभी इंसल्ट की स्थिति भी बता देता है, ह्यूमिलेशन बताता है, और कभी-कभी बिना कारण आपको आपको दूसरों से, मित्रों से, क्योंकि बुध मित्रों का भी कारक है, तो उनके द्वारा, रिश्तेदारों के द्वारा आपको ह्यूमिलेट होने की संभावना, कजन्स के द्वारा बिना वजह आपके साथ शरारत, षड्यंत्र, ऐसी किसी चीज की भी संभावना बनी रहती है। तो मित्रता में, रिश्तों में, सभी में सावधानी से चलने पे ही आपको लाभ होता है। जनरली मैंने ऐसे लोगों को बहुत ही समझदारी से लोगों के साथ डील करते देखा है, लेकिन फिर भी कभी-कभी क्योंकि ये केयरलेसनेस भी क्रिएट कर सकता है। जब केयरलेसनेस होगी तो उन उन रिश्तों पर, क्योंकि आप कम्युनिकेशन करते समय सोचेंगे नहीं कि मैंने तो सरलता से बोला, मैंने तो सच बोला, मैंने तो कोई गलत बात नहीं बोली, मैंने तो झूठ नहीं बोला। आज की दुनिया में आप झूठ बोल लो चल जाएगा, सच मत बोलो, क्योंकि सच सामने वाला पसंद नहीं करता और ये आपको अच्छे इंसान की तरह नहीं स्थापित करता, आपको ऐसे इंसान की तरह स्थापित करता है जिसकी, जिसके आसपास कोई फिर आना नहीं चाहता है। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। हम नए विषय के साथ फिर मिलते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।